अब बात करेंगे Mumbai Police की, जिसने Mumbai समेत समूचे महाराष्ट्र में ड्रग्स तस्करी और इसे बनाने की फैक्ट्री चलाने वालों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। सिर्फ Mumbai ही नहीं, बाकी शहरों की पुलिस भी एक्शन मोड पर आ गई है और लगातार ड्रग्स तस्करी का गोरख धंधा चलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई जारी है। इसी कड़ी में Mumbai Police की Crime Branch यूनिट 9 ने महाराष्ट्र के सोलापुर में एक ड्रग्स फैक्ट्री का पर्दाफाश किया है। अपने मुखबिर से मिली सूचना के बाद Crime Branch की टीम छापेमारी करते हुए कथित फैक्ट्री से लगभग 8 किलो एमडी ड्रग्स बरामद किए हैं, जिसकी कीमत 16 करोड़ रुपए के आसपास बताई जा रही है। फैक्ट्री में दबिश के दौरान Crime Branch के हत्थे दो तस्कर चढ़े हैं। गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने उन्हें अदालत में पेश किया है, जहां से 19 अक्टूबर तक पुलिस कस्टडी में भेज दिया गया है। आपको बता दें कि Mumbai Crime Branch की यूनिट 9 को खुफिया जानकारी मिली थी कि कुछ लोग ड्रग्स की तस्करी के लिए Mumbai आने वाले हैं। खबर मिलने के बाद Crime Branch ने जाल बिछाकर दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया। उन दोनों के पास से लगभग 5 किलो एमडी ड्रग्स बरामद हुआ है। वहीं पकड़े गए दोनों आरोपियों से जब पूछताछ की गई तो सोलापुर जिले में एक फैक्ट्री में एमडी ड्रग्स बनाने की जानकारी मिली। लिहाजा Crime Branch की टीम ने आरोपियों की निशानदेही पर सोलापुर जाकर कथित फैक्ट्री में छापेमारी की, जहां से 3 किलो एमडी ड्रग्स बरामद हुआ है और कुल 8 किलो ड्रग्स बरामद किया गया है। इसके अलावा कथित फैक्ट्री के अंदर से एमडी ड्रग्स बनाने का बड़े पैमाने पर कच्चा मटेरियल भी बरामद हुआ है, जिसकी कीमत 100 करोड़ रुपए के आसपास बताई जा रही है। Mumbai Crime Branch से मिली जानकारी के मुताबिक सोलापुर के जिस फैक्ट्री पर छापेमारी की गई है, उसमें दो भाई मिलकर ड्रग्स बनाने का काम करते थे, जिनकी पहचान अतुल किशन गौली और राहुल किशन गौली के तौर पर हुई है। ये दोनों भाई 10वीं फेल हैं। छानबीन के दौरान Crime Branch को पता चला कि ये दोनों भाई 8 महीने पहले केमिकल फैक्ट्री में काम करते थे। वहीं से दोनों ने ड्रग्स बनाने के गुण सीखे थे। ड्रग्स बनाने की सारी जानकारी जुटाने के बाद दोनों ने अपना बिजनेस शुरू किया। ये दोनों आरोपी पहले भी Mumbai आ चुके हैं और वर्सोवा इलाके में ड्रग्स भी बेचे हैं। दोनों ज्यादा पढ़े लिखे नहीं होने के बावजूद एमडी ड्रग्स बनाते थे। फैक्ट्री में छापेमारी के दौरान ड्रग्स बनाने के लिए इस्तेमाल होने वाले फॉर्मूला यानी ड्रग्स बनाने के लिक्विड भी बरामद किए गए हैं, जिस पर आरोपियों ने नाम लिखकर रखा हुआ था। वहीं लोकल पुलिस की यदि माने तो दोनों आरोपियों ने 8 महीने पहले वो फैक्ट्री किराए पर ली थी, जिसका किराया तीस हजार रुपए महीने था। Crime Branch अब ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि क्या उस ड्रग्स की फैक्ट्री को चलाने में कोई और भी शामिल है। पकड़े गए दोनों आरोपियों ने अब तक कितने लोगों को ड्रग्स सप्लाई किया है और क्या कोई इनका पार्टनर या मददगार था।
अ, करीब 8 किलो मैन्युफैक्चर्ड एमडी जब्त किया है और साथ में ही सेमी प्रोसेस्ड अराउंड पचास से 60 किलो एमडी फैक्ट्री में मिली है। इनकी इंटरनेशनल कीमत जो बना हुआ एमडी है करीब 16 करोड़ है और जो सेमी प्रोसेस्ड है उनका भी करीब एस्टिमेट करें तो 100 करोड़ आएगा। पहले हमें दो आरोपी Mumbai में मिले थे, इन पे हमने ट्रैप लगाया था और इनके पास से हमें पाँच किलो एमडी मिले। फिर एक खार पुलिस स्टेशन में एनडीपीएस का केस रजिस्टर हुआ और Crime Branch यूनिट नाइन आगे का इन्वेस्टिगेशन उसमें कर रही है। इन्वेस्टिगेशन में ऐसा पता चला ये लोग खुद अपनी फैक्ट्री में सोलापुर में बना रहे थे। फिर सोलापुर चिंचोली एमआईडीसी में जाने के बाद वहाँ पर इनकी फैक्ट्री मिली और ये फैक्ट्री करीब इक्कीस हज़ार स्क्वायर फीट में है और उसमें से करीब दो हज़ार स्क्वायर फीट है, उसमें तीन लैब का सेटअप है जहाँ ये एमडी मैन्युफैक्चर करते थे।